आज की tiffin recipe में हम बना रहे हैं penne pasta. बच्चों की पसंद, बड़ों की पसंद, एक बार प्लेट में आ जाए तो बूढ़ों का भी जी ललचाए। तो इसके लिए हमें क्या करना है, पहले pasta को आप पानी में गर्म कर लीजिए, उसमें नमक डालिए और थोड़ा ऑयल डालिए। ऑयल इसलिए ताकि आपस में pasta चिपके ना, ठीक है। तो ये क्या है, आप ब्रेकफास्ट में इसको बना सकते हैं, बच्चों के टिफ़िन में रख सकते हैं। वीकली अगर आप एक बार बनाते हैं तो टेस्ट चेंज होता है, भूख जागृत होती है, तो फिर लंच आप अच्छी तरह कर सकते हैं। तो pasta को हमने 20 मिनट तक पानी में उबाला है, उसमें नमक डाला और ऑयल डाला। तो ऑयल का रीज़न तो ये है कि ये pasta आपस में चिपके ना और खिले खिले pasta बने, टेस्टी बने। उसके बाद हमने क्या किया, इसको हमने ठंडे पानी से धोकर इसको निकाल लिया। फिर हमने कढ़ाई ली, कढ़ाई में आप ऑयल ले लीजिए, आप जो ऑयल खाते हैं वो ले लीजिए। हमने सरसों का तेल लिया है। बाकी जो भी इसमें हम आइटम डालेंगे वो ऑप्शनल है, आपको अगर कोई चीज़ आपको पसंद नहीं आती है तो उसको आप स्किप कर सकते हैं, क्योंकि टोटली आपकी चॉइस पे डिपेंड करता है। इसके बाद डालेंगे इसमें हम वाइट तिल, जो टेस्टी होता है, हेल्दी होता है और देखने में अच्छा लगता है। फिर इसमें हम जिंजर गार्लिक पेस्ट डाल देंगे, तो कोई भी ले सकते हैं, कोई भी ब्रांड का आप पेस्ट ले सकते हैं। और फिर इसको हम धीरे धीरे इसको चलाएंगे और थोड़ा इसमें पानी ऐड कर सकते हैं ताकि ये अच्छी तरह थोड़ा पक जाए, ताकि इसका कच्चापन जो है हमारे टेस्ट में ना आए, ठीक है। तो इसको अच्छी तरह पका लेंगे।
हर Chinese और फास्ट फूड की जान होती है लहसुन अदरक का पेस्ट। फिर इसमें हम डालेंगे हमारा शेजवान चटनी, तो एक पैकेट डालेंगे वो काफ़ी है इतने इसके लिए। तो आप अपने क्वान्टिटी के हिसाब से आप डाल सकते हैं, आप ज़्यादा बना रहे हैं तो दो पैकेट डाल दीजिए। फिर इसको अच्छे से मिला लेंगे। इसमें थोड़ा उसी पैकेट में पानी डाल के हमने डाल दिया है ताकि थोड़ा उसका उसको अच्छी तरह पका लिया जाए। फिर इसमें डाल देंगे टोमेटो सॉस। तो टोमेटो सॉस भी ऑप्शनल है, जो आपको सही लगे वो आइटम आप रखिए, जो अच्छा नहीं लगता आपको, टेस्ट अच्छा नहीं लगता उसका, उसको आप स्किप कर सकते हैं। तो फिर इसको अच्छी तरह थोड़ा पका लेंगे। फिर उसके बाद इसमें डालेंगे हम सोया सॉस। सोया सॉस जो है फास्ट फूड की जान होती है, तो आप एक चम्मच, एक से डेढ़ चम्मच इसमें सोया सॉस डाल सकते हैं। उसके बाद इसको हम अच्छी तरह मिला लेंगे, ठीक है। तो इसका कलर देखिए, कलर में इसको चेंज आएगा, तो थोड़ा इसको पका लेंगे। फिर इसमें हम अपना penne pasta मिला लेंगे जो हमने उबाल रखे हैं, यानी पक चुके हैं ऑलरेडी ये, बस में मसाला मिक्स होना है और रेडी है। फिर इसको हम धीरे धीरे मिला लेंगे। इनको हल्की आंच में यानी मीडियम आंच में ही बनाना है इसको। तो ब्रेकफास्ट में क्या है, आप अलग अलग चीज़ ट्राई कर सकते हैं बच्चों के लिए, क्योंकि रोज़ एक जैसा खाना अगर आप बच्चे को देते हैं तो बच्चों का टेस्ट बिगड़ता है और बच्चा खाने से भागता है। तो फिर इसमें थोड़ा नमक डालते हैं, लेकिन नमक ध्यान रखिएगा कि जितने भी आइटम हमने डाले हैं सब में थोड़ा थोड़ा नमक होता है, तो नमक की क्वांटिटी अपने हिसाब से रखिएगा, क्योंकि शेजवान चटनी में भी नमक होता है, ठीक है, और टोमेटो सॉस में भी नमक होता है। तो ये ध्यान से आप नमक की क्वांटिटी डालिएगा, ठीक है।
तो जब अच्छी तरह मिल जाए उसके बाद इसमें हम डाल देंगे सफ़ेद वाले तिल, जो देखने में भी आपको अच्छे लगेंगे और हमने शुरू में भी इसको थोड़े डाले थे।
अब करते हैं इसकी प्लेटिंग। तो प्लेट में हम pasta डालेंगे और देखिए आप देख सकते हैं कि कैसे सॉस मसाले जो हैं इसके अंदर तक गए हैं और देखने में बहुत ही टेस्टी है और यकीन मानिएगा खाने में भी उतने ही टेस्टी हैं जितने आपको डिलीशियस दिख रहे हैं। तो बच्चे को हमने टिफ़िन में दिया और जब बच्चा घर आया तो उसने लंच नहीं किया, उसने फिर यही penne pasta मांगा और जो बचा था वो भी उसने चट कर दिया और हमें टेस्ट करने का भी मौका नहीं दिया। तो ऐसा बनाएंगे तो बच्चों को अच्छा लगेगा। तो आज की वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे हम नई वीडियो में। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगती है तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और नए हैं चैनल में तो सब्सक्राइब कीजिएगा। और कुछ नया आप चाहते हैं कि हम कुक करके आपको दिखाएं या रेसिपी बनाएं तो कमेंट करके बताइए।